हेलो एवरीवन, सभी को नमस्कार। तो एसएससी के मेंस का पेपर जो है अच्छी तरीके से संपन्न हो चुका है। I hope आपका भी पेपर बढ़िया गया होगा। ठीक है, तो हम सीधे जो है इन पॉइंट्स पर बात कर रहे होंगे। तीन चार स्टूडेंट से मैंने पर्सनली बात करी है, वार्तालाप डिटेल में किया है और सबके जो है सेम ही एक्सपीरियंसेस रहे हैं। तो हम सीधे मुद्दे की बात पर आते हैं। सेफ अटेम्प्ट की जगह आप यहाँ पर मानिए गुड अटेम्प्ट। सेफ अटेम्प्ट्स का मतलब हो गया कि इतने के ऊपर है तो पक्का एकदम सेफ है, सिलेक्शन पक्का, ऐसा नहीं। गुड अटेम्प्ट्स की बात कर रहे हैं। तो इंग्लिश में अगर हम बात करें तो मेरा मानना है कि 165 प्लस मार्क्स एक अच्छा टोटल होगा। वहीं मैथ्स की बात करें तो मेरा मानना है 170 plus will be a good fighting total. इसके आसपास के मार्क्स, ऐसा नहीं है सर इससे मेरे पांच नंबर कम आ गए तो क्या होगा, भाई वो तो हम आगे देख ही लेंगे, हम अभी के बात पर बात कर रहे हैं। ठीक है, एग्जाम लेवल की बात करें तो कई स्टूडेंट्स ये कह सकते हैं कि सर ये 170 प्लस आपको नहीं लगता कम टोटल होगा, है ना, क्योंकि मैथ्स का जो लेवल है वो वेरी इजी या इजी और मॉडरेट कहना चाहिए। देखो हम वेरी इजी तब कहने लगते हैं जब हमने बहुत प्रैक्टिस कर रखी है, इजी और मॉडरेट कहना चाहिए, इजी टू मॉडरेट। सभी ने लगभग यही कहा है कि जो हमारा nineteen nineteen CGL 19 mains का जो पेपर था, लास्ट वाला मैथ्स की जो थर्ड शिफ्ट थी, यानी कि 18 नवंबर वाला जो पेपर था, ये पेपर उससे मिलता जुलता था। ठीक है, बहुत मुश्किल नहीं था, मॉडरेट टू इजी लेवल रहा। इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश में इंग्लिश में जो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन है और जो पी क्यू आर एस है वो लंबे रहे थोड़े से, इस वजह से ये थोड़ा सा वही मॉडरेट टू इजी लेवल ही कह लेंगे। देखो ये जो लेवल जो भी है ना वो हर किसी के पर्सन टू पर्सन वेरी करता है। अभी कोई बच्चा अभी तैयारी शुरू कर रहा है तो कहेगा यार पेपर का लेवल तो ठीक था। So this varies from person to person. Issue face की बात करें तो आप ये बात बताइएगा, मुझे स्टूडेंट्स ने ये कहा है कि कुछ ने कि कुछ क्वेश्चंस जो थे वो आसान थे लेकिन वो क्लिक नहीं कर पाए क्योंकि मैंने इधर उधर भटक गया, मैंने कैट वगैरह की किताब लगा ली है, कुछ पीडीएफ्स लगा ली जो एंड मोमेंट पे नहीं लगानी चाहिए थी, है ना, मॉक टेस्ट में ज़्यादा उलझ गए। तो ये इशू फेस किया कि आसान सवाल भी क्लिक नहीं किए। मैंने आपको हमेशा कहा लास्ट मोमेंट पे जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पर ज़्यादा फोकस करना है। इवन स्टार्टिंग में भी आप कहीं से भी पढ़ रहे हो, किसी भी Paid Course से पढ़ रहे हो, तो उसके बाद आपको किरण की चैप्टर वाइज वाली किताब लगा लेनी चाहिए, सो that आपके उस टाइप के जब भी जो भी सवाल है वो सारे कवर हो जाए। लेकिन एक स्टूडेंट क्या गलती करता है, वही लर्निंग है। अगर आप आगे किसी भी एग्जाम की तैयारी करो, बहुत ईजी ईजी सा तरीका है तैयारी करने का, लेकिन हम उसे फालतू में कॉम्प्लेक्स बना लेते हैं। कोई भी टॉपिक आपने कहीं से पढ़ा और उस एग्जाम के जो भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है वो आपने लगा लिए खूब सारे, लेकिन हम करते क्या है, कह रहे यार ये प्रीवियस ईयर की किताब तो सबके पास है, मैं कुछ अलग करता हूँ। अलग करने के चक्कर में आप वो नहीं कर रहे हैं जो करना ही चाहिए, है ना। आप क्या कर रहे हैं, पहले सब वो वाली पीडीएफ देख लेते हैं, वो वाली बढ़िया किताब है उसको देख लेते हैं, ये वाली तो कभी भी लगा लेंगे तो हमारे पास रखी हुई है। तो इस चीज़ से बचिए, जो भी हमारा जो प्रीवियस ईयर का कंटेंट है उस पर हमें पूरा पूरा फोकस करना है। ठीक है, तो जो स्टूडेंट फ्रेशर हैं, कहीं पर भी नहीं पढ़े हैं, तो हमारा इस यूट्यूब चैनल पर लक्ष्य बैच चल रहा है। जितना भी मेरा पेड कंटेंट था वो आपको इस यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगा। जो भी फ्रेश कंटेंट है वो अब नया अपलोड होना ऐप पर चालू हो गया है। तो आप मतलब मेन है इधर उधर भटकना नहीं है, जो भी आता है पेपर में उसको बार बार प्रैक्टिस करते चलिए। सिलेक्शन इतना ही आसान है, होना है तो इसी से हो जाएगा, यहाँ वहां भटकना नहीं है।